क्या रहा है कि 20 नंबर का जो एवरेज था वो था 45 लेकिन बात में यह पाया गया कि एक नंबर इस 20 नंबर में से एक नंबर जो 85 था उसको गलती से क्या पढ़ लिया गया था 45 पढ़ लिया गया था तो अब कह रहा है कि correct average बताई कि क्या होगा इस तरीके के question में हम कैसे proceed करेंगे सबसे पहले हम sum find out करेंगे sum of 20 numbers find out करेंगे और वो कैसे हमें मिलेगा जितने numbers है और उनका average है उसका multiplication means 20 to 35 that equal to 700 हमें यह पता जल गया 20 number का sum कितना है 700 है अब question में क्या कह रहा है कि एक number था 85 जिसको गलती से क्या पढ़ लिया गया 45 पढ़ लिया गया it means अगर 700 में 45 हम minus कर दें और 85 plus कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा correct sum मिल जाएगा तो हम क्या करेंगे 700 में सबसे पहरे 45 minus करेंगे फिर add कर देंगे 85 तो जो value आएगी वो कितनी आएगी वो 740 अब हम क्या करेंगे इस 740 का average निकाल लेंगे और total number of कितने numbers है 20 numbers है तो इस 740 को divide कर देंगे average निकालने के लिए 20 से तो जो value निकल के आएगी वो कितनी आएगी 37 it means कि correct average इस question का क्या है 37 आएगी 7